क्या अमरिंदर सिंह congress के वरिष्ठ नेता rahulgandhi की आँखों की जो किरकिरी बने हुए थे, वो अब पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष soniagandhi की आँखों के तारे बन गए हैं? इस प्रश्न का उत्तर हम देंगे अभी आपको विस्तार से। सबसे पहले हम बता दें कि मैं नरेश कौशल आज फिर अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप की ओर से आपके लिए लेकर आया हूं एक खास विश्लेषण पंजाब की सियासत के ऊपर, या कहिए कि congress पार्टी की सियासत के ऊपर। मुख्यमंत्री पंजाब captainamrindersingh ने अपनी रणनीति की बदौलत आज न केवल congress के युवा नेताओं बल्कि वयोवृद्ध नेताओं को भी पीछे छोड़कर हाईकमान के सर्वोपरि आंख का तारा बनने का जो है एक रास्ता जरूर अपना लिया है। पंजाब विधानसभा में केंद्र के कृषि संबंधित अध्यादेश के खिलाफ प्रस्ताव पारित करवाकर captainamrindersingh ने पार्टी हाईकमान को एक बार फिर अपनी ऐसी छवि और ऐसी शख्सियत का कायल करने का उपराला किया है कि वह न केवल एक निर्भीक और धड़ल्लेदार प्रशासक हैं, बल्कि सबसे अव्वल एक नेता भी हैं। इससे पहले कि हम पंजाब विधानसभा की एक दिवसीय बृहस्पतिवार को संपन्न हुई बैठक की कारगुजारी का और विश्लेषण करें, आपको captainamrindersingh द्वारा अपनाई गई ऐसी चाणक्य नीति से अवगत कराना चाहेंगे जिस नीति की व्यूह रचना में उन्होंने न केवल अपनी कुर्सी पर मजबूत पकड़ सुनिश्चित कर ली है, बल्कि पार्टी के भीतर अपने प्रतिद्वंद्वियों को भी ठिकाने लगाने का जो है रास्ता अपना लिया है। किसी विधानसभा में केंद्र द्वारा लिए गए फैसलों को चुनौती देना एक असामान्य बात ही नहीं, बल्कि ऐसे पद से संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री की छवि निश्चित रूप में निखरती और मजबूत होती है। यहाँ आपको इसी संदर्भ में स्मरण करा दें कि ये वही अमरिंदर सिंह हैं जिन्होंने अपने शासनकाल की पिछली टर्म में एसवाईएल को लेकर राजीव गांधी लोंगोवाल समझौते को जो है रद्द करवा दिया था।
ये जो समझौते को रद्द करवाने से विपक्ष को जो है वो धर्म संकट हो गया था। अगर वो विरोध करते हैं तो लोगों में ये संदेश जाएगा कि पंजाब का पानी ये हरियाणा को देना चाहते हैं। तो इसलिए इस धर्म संकट से निकलने के लिए विपक्ष ने इस प्रस्ताव का जो है वो समर्थन मजबूरी में ही भले उनको करना पड़ा। एक बार फिर विधानसभा की बृहस्पतिवार को हुई एक दिवसीय बैठक में केंद्र द्वारा गत जून में अधिसूचित तीन कृषि विपणन अध्यादेश और ऊर्जा क्षेत्र से से संबंधित प्रस्तावित आदेश जो अध्यादेश है उनके भी खिलाफ जो है एक प्रस्ताव पास किया गया। और इतना ही नहीं, केंद्र से ये अनुरोध भी किया गया इस प्रस्ताव के माध्यम से कि ये अध्यादेश किसानों के विरोधी हैं, इसलिए इनको वापस लिया जाना चाहिए, माने इनको रद्द किया जाना चाहिए। पंजाब विधानसभा में प्रस्ताव पेश करते हुए captainamrindersingh ने दावा किया कि यह अध्यादेश यानी कि केंद्र द्वारा जो किसानों को कथित रूप से किसानों के विरोधी जो विधेयक है उनके विरुद्ध जो प्रस्ताव पेश किया, उसको लेकर उन्होंने कहा, दावा किया कि ये अध्यादेश पंजाब के किसानों को बर्बादी की ओर ले जाएंगे। इसके लिए उन्होंने एक उदाहरण दिया कि ऐसे सत्तर प्रतिशत किसान हैं जिनके पास ज़मीन केवल पाँच एकड़ या इससे कम है, वो इससे विशेष रूप से विपरीत रूप में प्रभावित होंगे। मुख्यमंत्री के केंद्र के खिलाफ इस धाकड़ फैसले से congress हाईकमान में और उसके जहन में कैप्टन की जो साख है वो मजबूत होना तो स्वाभाविक ही है। देश में आजकल एक बहुत ही चर्चित अन्य मुद्दा है जे ए जे ई ई और एन ई टी यानी कि नीट की परीक्षा का। congress की अध्यक्ष श्रीमती soniagandhi ने विगत दिवस गैर भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें भी मुख्यमंत्री captainamrindersingh की अहम भूमिका मुख्य रूप से दिखाई पड़ रही थी। यह captainamrindersingh की कुशल कोऑर्डिनेशन का ही परिणाम कह सकते हैं कि अब गैर भाजपा शासित छह राज्यों ने जे ई ई और एन ई टी की परीक्षा के विरोध में सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार विचार याचिका जो है वो दायर करके एक तरह से श्रीमती गांधी की राय की ही ताईद की है।
ऐसा नहीं कि captainamrindersingh हर बात पर ही पार्टी हाईकमान के जो फैसले हैं या उनकी जो राय है उसके यस मैन बनकर उनकी जेब में ही रहे हों। उदाहरण के तौर पर हम बता दें कि धारा 370 सहित ऐसे कई ज्वलंत मुद्दे, ऐसे कई प्रस्ताव हैं जिनको लेकर captainamrindersingh का नज़रिया पार्टी लीडरशिप से या ये कहिए कि पार्टी की लाइन से हटकर अलग भी रहा है। कुछ एक अवसरों पर उन्होंने अपनी अलग राय देकर rahulgandhi की नाराज़गी तक मोल ली, मगर अग्नि परीक्षा के विभिन्न अवसरों या दौर में उन्होंने अपनी अलग राय रखकर कई मौक़ों पर केंद्र की कुछ एक नीतियों की समर्थन किया है और ये संदेश दिया है कि वो एक अपनी ओरिजिनल राय भी रखते हैं। अब हम बात करते हैं congress नेतृत्व में परिवर्तन की मांग को लेकर पार्टी के 23 वरिष्ठ नेताओं द्वारा श्रीमती soniagandhi को लिखी गई चिट्ठी को लेकर हुए घटनाक्रम की। congress के सत्ताकाल में बड़े-बड़े पदों पर वरिष्ठ मंत्रियों के रूप में रहे ये 23 नेताओं ने जो पत्र लिखा था, उसमें पार्टी की कार्य समिति की बैठक में जब चर्चा हुई तो captainamrindersingh का रुख, उनकी भूमिका एक धाकड़ नेता के रूप में उभर कर सामने आई। उन्होंने 23 वरिष्ठ नेताओं के खिलाफ घुड़की पिलाने जैसी लहजे में स्टैंड लिया। उन्होंने न केवल श्रीमती soniagandhi के अध्यक्ष पद पर बने रहने की वकालत की, बल्कि यहाँ तक कहा कि वक्त पड़ने पर rahulgandhi भी पार्टी की कमान जो है वो संभाल सकते हैं। इस तरह उन्होंने एक तीर से माँ और बेटे दोनों का मन भला क्यों नहीं जीत लिया होगा। एक बहुत ही मजे हुए, एक बहुत ही अनुभवी नेता के रूप में अमरिंदर सिंह पिछले करीब एक पखवाड़े में अपनी छवि, अपना रुतबा न केवल सियासत के पटल पर बल्कि पार्टी हाईकमान की नज़रों में भी मजबूत साबित करने में सफल दिखाई दिए। यहाँ आपको यह भी स्मरण करा दें कि पिछले दिनों पंजाब में नकली शराब पीने से हुई 100 लोगों की मौत के बाद पार्टी के दो राज्यसभा सांसद जो पंजाब से हैं, शमशेर सिंह दुल्लो और दूसरे प्रताप सिंह बाजवा, उन्होंने न केवल अमरिंदर सिंह पर आरोपों की बौछार की और यहाँ तक कहा कि शराब माफिया से सरकार के लोगों की, सत्ता में ऊंचे पदों पर बैठे लोगों की मिली भगत है, बल्कि उन्होंने यहाँ तक कहा कि अमरिंदर सिंह जो है वो अपनी पार्टी के साथियों को भी जो है साथ लेकर नहीं चलते हैं। इसको लेकर दोनों नेताओं ने पार्टी हाईकमान से न केवल शिकायत की अमरिंदर सिंह की, बल्कि ये मांग भी की कि शराब के इस कांड की जांच जो है वो सीबीआई से कराई जानी चाहिए। अमरिंदर सिंह ने अपने पत्ते खेलते हुए न केवल खुद उनका विरोध किया, बल्कि पार्टी की प्रदेश शाखा के अध्यक्ष सुनील जाखड़ को भी अपने सुर में सुर मिलाने के लिए तैयार कर दिया। तो दोनों नेताओं ने राज्यसभा के सांसदों को ऐसी चुनौती दी कि लगभग बाद में उनकी आवाज़ बंद हो गई। और अब हम बात करते हैं एक जो कह सकते हैं कि रुसे, जो छुपे हुए रुस्तम की, उसका नाम navjotsinghsidhu. आप सभी जानते हैं कि लंबे अरसे से जो मंत्री रह चुके हैं navjotsinghsidhu, आजकल वो एक तरह से वो वनवास भोग रहे हैं, या ये कहिए कि वो राजनीति के रंग देख रहे हैं कि राजनीति किस करवट चलती है। तो ये भी हम कह सकते हैं कि congress हाईकमान के, खास करके प्रियंका और राहुल के नज़दीक माने जाने वाले सिद्धू जो हैं, आज की जो बदली हुई परिस्थितियां हैं उसमें जो सिद्धू हैं वो अमरिंदर सिंह से मात खाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। लबोलुआब यह है कि आज अमरिंदर सिंह न केवल पंजाब की सियासत पर पूरी तरह से काबिज हैं, बल्कि हाईकमान के दिल में भी उन्होंने घर कर लिया है। इसी के साथ हम समाप्त करते हैं अपना कार्यक्रम। धन्यवाद, नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।